हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं, अगर आप अपने मोबाइल में wallpaper को चेंज करना चाहते हैं तो उसे आप कैसे चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों कोई भी मोबाइल अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें दोस्तों आप अपने गैलरी से भी wallpaper लगा सकते हैं या फिर आपके सिस्टम में जो दिया हुआ wallpaper है उसे भी आप सेट कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए जानते हैं इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, आपको अपना सेटिंग ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग है हमारा, यहाँ पे सेटिंग हम अपना ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको दोस्तों स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आ जाना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता होगा wallpaper का। सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं हमारा लिखा हुआ है wallpaper एंड स्टाइल का। अगर दोस्तों ये सिस्टम आपको यहाँ नहीं मिलता है तो ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं सर्च वाला ऑप्शन है। आप कोई भी मोबाइल यूज़ कर रहे हैं उसमें आप सिंपली wallpaper सर्च करेंगे तो आपका wallpaper मिल जाएगा। सिंपली हम यहाँ चलिए wallpaper सर्च कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं wallpaper. Wallpaper हमने दोस्तों जैसे ही लिखा यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है यहाँ पे wallpaper एंड स्टाइल। तो सिंपली हम भी यहाँ पे wallpaper, यहाँ पे चेंज wallpaper भी लिखा हुआ है, जिस पे भी आप क्लिक करेंगे एक ही ऑप्शन में खुलेगा। तो wallpaper एंड स्टाइल वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं अभी जो हमारा wallpaper लगा हुआ है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब दोस्तों इसको हम चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, यहीं पे नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन मिलता है चेंज wallpaper का। सिंपली यहाँ पे चेंज wallpaper वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ जो wallpaper लगाया है वो सबसे फर्स्ट नंबर वाले या फिर दूसरे नंबर वाले ऑप्शन पे जो है वही दोनों है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा सिस्टम में wallpaper जो है वो दिया हुआ है। आप स्क्रॉल करते अगर देखते जाएंगे आप अपने भी मोबाइल में तो आपको भी दोस्तों सिस्टम में बहुत सारा wallpaper जो है वो मिल जाएगा। अगर आपको फुल चाहिए कि कितना सारा है तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्यूचरेट का ऑप्शन है और सामने यहाँ पे देख सकते हैं कि एरो का निशान है। सिंपली एरो वाले निशान पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा और इसके बाद दोस्तों आप स्क्रॉल करके देख पाएंगे कि कितने wallpaper जो है आपको सिस्टम में दिया हुआ है। अब सिंपली इसमें से कोई अगर wallpaper आपको चाहिए तो यहाँ पे दोस्तों जो भी wallpaper आपको पसंद आता है उस पर आपको टैप कर देना है। टैप करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि चॉइस वेयर टू अप्लाई, यानी आप चाहें तो इस wallpaper को अपना जो है मोबाइल में स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे नीचे जो है पूछा जाएगा कि आप लॉक स्क्रीन के लिए करना चाहते हैं या फिर होम स्क्रीन के लिए। तो सिंपली दोस्तों आप लॉक में लगाना चाहते हैं, यानी मोबाइल को जो है लॉक करने के बाद जो आपका स्क्रीन दिखता है उसमें लगाना चाहते हैं या फिर आप जो है अपने होम स्क्रीन पे लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप दोनों में से यहाँ पे चूज हुआ है, आप जिसमें भी यहाँ पे लगाना चाहते हैं उसको ही चूज़ करें। तो जैसे हमको होम स्क्रीन पे लगाना है तो हमने यहाँ पे लॉक स्क्रीन वाले ऑप्शन को यहाँ पे अनटिक कर दिया। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारा सिर्फ होम स्क्रीन वाला ही ऑप्शन यहाँ पे चूज है। अब सिंपली दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका wallpaper यहाँ पे जो है सेट होने के लिए आ जाएगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको पूछा जाएगा कि आप इस wallpaper को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। एडजस्ट क्या करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं इसको जूमिंग कर सकते हैं, जूम आउट कर सकते हैं, आगे पीछे ऐसे कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये फ्रेम जो है wallpaper के लिए ही है। आपका यहाँ पे ये करने के लिए आपका जो है दूसरे wallpaper अगर आप चूज़ करेंगे तो उसमें दोस्तों ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लेकिन इसमें नहीं होगा क्योंकि ये सिस्टम में दिया हुआ wallpaper है। इसमें अगर आप इस तरह से ड्रैग या फिर जूम इन करते हैं, जूम आउट करते हैं तो ये नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं हम इस पर टैप करते हैं, जूम इन करते हैं, जूम आउट करते हैं, नहीं होता। यही हम दोस्तों गैलरी से लगाते हैं या फिर इसके सैमसंग थीम एक दिया होता है उसमें अगर हम डाउनलोड करते हैं तो ये ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है हमको। तो सिंपली दोस्तों आप wallpaper सेट करने के लिए ऊपर देख सकते हैं डन वाला एक ऑप्शन है, सिंपली डन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे देख सकते हैं लिख के आ गया changes apply to home screen. तो अब दोस्तों चलते हैं हम अपने होम स्क्रीन पे, वहाँ पे देखते हैं हमने wallpaper जो सेट किया था वो wallpaper वहाँ पे सेट हुआ या फिर नहीं। तो इसको दोस्तों हम यहाँ से बैक करते हैं और देख सकते हैं हमारा होम स्क्रीन पे जो wallpaper है वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। ऐसे ही दोस्तों आप चाहें तो अपने गैलरी से भी कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों फिर से आपको वही वाला सेटिंग वाले ऑप्शन पे आ जाना है और यहीं से दोस्तों आप देख सकते हैं गैलरी का ऑप्शन है। गैलरी वाले ऑप्शन पे दोस्तों आपको यहाँ पे एरो का निशान इधर भी मिल रहा है, इस पर भी दोस्तों आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपका गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। गैलरी में दोस्तों जहाँ भी wallpaper होगा वो उस wallpaper को आपको यहाँ पे चूज कर लेना है और चूज करने के बाद दोस्तों आप wallpaper को उसी तरह से सेट कर पाएंगे। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।